अलो डियर फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत मेरे चैनल पे तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में एक और नया टॉपिक लेखे आप सभी के सामने हाजिर हूँ और यह जो टॉपिक है यह मुर्की के बारे में है टच नोट के बारे में तो इस टॉपिक के उपर बहुत से वीडियो इससे पहले मैं बना भी चुका हूँ slider के साथ मुर्की कैसे लेनी है मुर्की कितने तरह की होती है slider की moment के हिसाब से बिना slider के जो मुर्की है या touch note है वो कैसे लेना है तो ये सबी topics मैं अपने पुराने वीडियो में cover कर चुका हूँ तो friends आज का जो वीडियो है इसमें एक और नहीं तरह की मुर्की तो जिसको की जिसका मुझे technically उसका क्या नाम है मुझे कहीं नहीं मिला मैं भी उसको जो इंडियन classical music है उसमें कुछ नाम देते हो तो मैंने उसका नाम अपनी तरफ से फिर रख दिया reverse मुर्की तो अभी आप कहेंगे कि reverse मुर्की का क्या मतलब है तो reverse मुर्की सिर्फ और सिर्फ मैंने जो हमारा instrument harmonica है उसके reference से उसका नाम मैंने reverse मुर्की रखा है क्योंकि normally जो हमारा normal harmonica होता है बिना slider reverse किये हुए या जो हम normal मुर्की लेते हैं बिना slider के तो उस मुर्की में क्या होता है कि जो हमारा मेन नोट है उसके हायर नोट को हम टच करके वापस आते हैं तो अगर स्लाइडर से मुर्की ले रहे हैं तो हाफ नोट या एक सेमी टोन हम उपर जाते हैं जब हलका सा स्लाइडर प्रेस करते हैं तो उस नोट को हम मुमेंटेरिली एक बहुत ही छोटी duration के लिए touch करके वापिस आ जाते हैं तो इसी परकार से जो बिना slider की मुर्की होती है उसमें भी कुछ ऐसा ही हम करते हैं कि बिना slider press किये हुए हर्मोनिका को बजाते हुए हम next higher note जो है उसको touch करके वापिस जो main note है उसके उपर आ जाते हैं तो अगर हम इसको मुर्की बोलते हैं तो जो इसका opposite है उसको reverse मुर्की बोलेंगे opposite से मेरा मतलब कि अगर हम बजाए इसके कि higher note को touch करके वापिस आए तो अगर हम कुई lower note को touch करके वापिस main note पे आते हैं तो मैंने उसको बोल दिया reverse मुर्की तो reverse का मतलब ही है कि direction जो है वो चेंज होगी तो positive negative तो खेर जो slider reverse करके harmonica play करते हैं तो वो तो खेर जो मतलब इस तरह की मुर्की है उससे वो वाकिफ भी होंगे क्योंकि slider reverse करने का one of the major purpose जो main उसका reason है main purpose है वो एक यही है कि हम lower note को touch note लेके तो main note से आधा note जो है lower जाके उसको just touch करके वापिस आते हैं तो वो एक बहुत ही खुबसूरत effect touch note या मुर्की बनती है आज के वीडियो में मैं reverse मुर्की की जो बात कर रहा हूँ जिसमें हम lower note को touch करके वापिस आएंगे तो मैं reverse slider की बात नहीं करूँगा normal slider से भी हम play कर सकते हैं reverse से भी बट इसमें slider का कोई role नहीं होगा बिना slider के हम यह जो मुर्की है इसको हम लेंगे और इसको reason क्या है लेने का कि बहुत से songs में ऐसा होता है जो singers है जब वो lower octave पे गा रहे होते हैं खास तोर पे अगर मैं यहां पे mention करूँ जगजीत सिंग जी हो गए रफी साहिब हो गए उन्होंने इस परकार की जो touch note है उसका उन्होंने बहुत अपनी गाईकी में प्रयोग किया है तो मैंने अपने कुछ notation videos जो बनाए है तो कुछ videos में मैंने यह चीज जो है specially mention भी की है कि इस जगह पे आपको यह वाली जो मुर तो इसमें आपने देखा जो मेंन नोट है वो सा है पानोट से हम पानोट को मुमेंटेरिली टच करके वापस हम अपने मेंन नोट पे आ जाएंगे तो मैं दो सौंग की आपको example दूँगा एक जगजीत सिंग जी का सौंग है होठों से चूलो तुम जो यहाँ पे वर्ड होठों से चूलो तुम तो उसमें उन्होंने इस परकार का जो टच है वो दिया है अपनी सिंगिंग में तो इसको अगर आप लगाएंगे तो यह खूबसूरत लगेगा तो यह जो मुर्की है यह नॉर्मल मुर्की है क्योंकि इसमें हम हायर नोट से लोर में नोट है उसकी तरफ जा रहे हैं तो यहाँ पर क्या होगा लोर नोट से हम में नोट जो है उसकी तरफ जा रहे है तो यह मैंने एक एकजामपल दिये एक और एकजामपल मैं आपको देता हूँ सॉंग है रफीज साहिब का जाने कहा मेरा जिगर गया जी तो उसमें जो अंतरा पार्ट है अंत्रा में जो female part है तो उसमें इस तरह की जो मैंने touch note बोले है उनका बहुत प्रियोग किया गया है singing में अभी आप ध्यान से सुनिए female part अंत्रा का actually मुर्की के उसमें जो flow है तो वो तूट रहा था थोड़ा सा इसलिए नोट जो था वो गलत बज़ रहा था दुबारा से तो आपने ये देखा ये plane है अभी फिर से आएगा आपने देखा तीन बार मैंने ये जो टच नोट है उसका प्रियोग किया अंत्रा की जो दूसरी लाइन है तो ये जो नोट है तो यहाँ पे आपने देखा गा से मैं पा पे जा रहा हूँ मतलब पा में नोट है और गा को टच करते हुए मैं ये गा नोट है ये पा नोट है तो ये जो नोट है एक्चुल में फिमेल पार्ट में आप फिल करेंगे कि ये लोवर नोट को टच करके में नोट पे जो गाई की में सिंगिंग में ये चीज जो है ये यूस की गई है और ऐसे बहुत से सौंग्स हैं मैंने दो सौंग्स की आपको एक्जामपल दी है जगजीत सिंग साहिब और रफी साहिब के बहुत से सौंग्स आपको मिल जाएंगे जिनमें की इस तरह की जो टच नोट है या मुर्की है उसका इस्तेमाल किया गया है मैंने अपनी तरफ से इसका नाम इसको रिवर्स मुर्की बोल दिया है तो वो रीजन सिर्फ यह है कि मैं हर्मोनिका के हिसाब से इसका मैंने नाम करण जो है वो किया है बट एक्चुल में इसका कोई नाम जरूर होगा मुझे वो नहीं मिला मैंने मतलब खोजने की कोशिश की तो मुझे हर जगह पर यह टच नोट ही मिला इसका नाम या कंड सवर बोलते हैं जैसा कि हम रिवर्स स्लाइडर में बजाते हैं तो रिवर्स स्लाइडर में लोवर नोट जो है आफ नोट नीचे वो टच करके में नोट की तरफ आते हैं तो उसका नाम जो था कंड सवर ह रखा हुआ था तो खेर जो भी नाम हो नाम में क्या रखा है में बात यही है कि आपको यह चीज आनी चाहिए इसकी आप प्रैक्टिस कीजिए कोई बहुत ज्यादा यह मुश्किल नहीं है और जहां पे सिंगिंग में यह चीज यूज हुई है आप हर्मोनिका के उपर भी य प्रैंग है उसमें जरूर ट्राइग करेंगे अगर आपने पहले नहीं किया है और आपको यह वीडियो जो है मेरे हिसाब से जरूर आपके लिए हल्पुल होगा ऐसे ही और ने टॉपिक्स के साथ समय समय पे आप सभी के सामने हाजर होता रहूंगा तो आज के लिए बस इ दिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए डू टेक केर अफ योर्सेल्फ एंड गुडबाय पूर नाओ